आईपियल के महारती सीजन में अब बात करते हैं कोलकाता नाइट राइडर्स की आईपियल के सीजन में केक यार आपको बिल्कुल बदली बदली सी नजर आएगी खिलाडियों की निलामी के दोरान इस टीम के कई खिलाडी इधर उधर हो गए जिसमें खुद टीम के कप्तान गौतम गंभीर भी है केकेर को दो बार खिताब दिला चुके गंभीर फिलाल इस बार टीम के साथ नहीं है KKR की कमान इस बार DK यानि दिनेश कार्थिक के हाथ में होगी तो आईए बात करते हैं DK की KKR के Most Experience प्लेयर की कोलकता नाइट राइडर्स को इस सीजन में तो अनुभवी खिलाडियों का फाइदा मिलेगा जी हाँ टीम के कैप्टन दिनेश कार्थिक और बल्लेबाज रॉविन उथपपा ये दोनों खिलाड़ी अपनी टीम में सबसे अनुभवी है दिनेश कार्थिक के IPL करियर की बात करे तो टीम के अनुभवी खिलाड़ी DK ने कुल 152 मैच खेले है इस दोरान अब तक 2903 रन कार्थिक बना चुके है IPL के करियर में 71 छक्के और 286 चौके जड़ चुके दिनेश कार्थिक ने अब तक 14 अर्ध शतक लगाए है दिनेश कार्थिक ने 2008 में दिल्ली डेडेविल्स के टीम से IPL में डेव्यू किया था जिसके बाद से किंग जिलेवन पंजाब, मुंबई इंडियन्स, रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर और गुजरात लाइन्स के लिए भी खेल चुके है दिनेश कार्थिक पाँच टीमों के लिए खेलनेवाले दिनेश कार्थिक इस बार केके आर से कैप्टन के तौर पर जुड़े है वही इस टीम में एक और अनुभवी खिलाडी है, रॉबिन उथप्पा जिन्होंने अपने कप्तान डीके से IPL में सिर्फ तीन मैच कम खेले है रॉबिन उथप्पा के नाम IPL 249 मैच खेलने का रेकॉर्ड है रॉबिन उथप्पा अब तक 3778 रन बना चुके है रन के मामले में अपने कप्तान से आगे उथप्पा के नाम 125 छके और 377 चौके है IPL में 22 अर्थशतक जवाच चुके उथप्पा ने मुंबई इंडेंस के लिए खेलते हुए 2008 में डेबू किया था अपने कप्तान डीके की तरहा उथप्पा भी अब तक 5 टीमों के लिए खेल चुके है केके आर को डीके रॉबिन से उम्मीदे ने कप्तान के साथ इस IPL में उतर रही केके आर के पास दो सबसे अनुभवी खिलाडी होंगे जिन से इनके फैंस को काफी उम्मीदे होंगी दिनेश कार्थिक और रॉबिन उथप्पा अपने तेज तरार शॉट्स के लिए जाने जाते है वही दोनों ही रन को रफतार देने में माहिर है ऐसे में इस IPL में केके आर के फैंस को इन दोनों से IPL खिताब जिताने की उम्मीद रहेगी इन दोनों किलाडियों के सामने गौतम गंभीर की जगा भरना भी बड़ी चुनाती होगी जिन्होंने केके आर को अब तक दो बार खिताब दिलाया है